भाई बेर खाए में तो बड़ा मजा लागेल है कि नहीं? तो चलो यदि बेर खाए है तो इकर खेती करे हमरे मन जानब। इकर लगिन माटी कैसन रहे चाहिए, इकर उन्नत प्रभेद कौन कौन है। बेर लगिन माटी रहे चाहिए दोमट और बलुई दोमट माटी। यदि ऐसन माटी है तो बेर कर खेती बढ़िया हुई। इकर उन्नत प्रभेद है कड़ाका और गोला। प्रसार विधि चश्मा और ग्राफ्टिंग। बगीचा कर प्रकार कैसन रहे चाहिए सेखो जानू। यदि ढलुआ भूई है तो इंकर में कंटूर खेती करूँ और यदि सम भूई है तो चैरकुनिया। पौधा कर मध्य कर दूरी कितना राखे है। पौधा कर मध्य कर दूरी राखू पाँच मीटर से पाँच मीटर। अब गाढ़ा कर आकार, गाढ़ा कर आकार कैसन रहे चाहिए सके ध्यान से सुनू। जखन रोरे गाढ़ा कोड़ब तो इके लंबाई में राखे है शून्य दशमलव सात पाँच मीटर, चौड़ाई में राखे है शून्य दशमलव सात पाँच मीटर और गहराइयो राखे है शून्य दशमलव सात पाँच मीटर। गाढ़ा यदि रोरे कोड़थी तो कर बेस बेरा है मई और उ गाढ़ा में पौधा लगाए कर बेस बेरा है जून और जुलाई। गाढ़ा यदि कोड़ी रोरे इकर में फर कर पौधा लगाती तो उके माइन मन से भरे है। माइंद कौन कौन है, कतना कतना देख है। गोबर कर माइंद आठ किलोग्राम, चूना एक किलोग्राम, करंज कर खरी एक किलोग्राम, एस एस पी सात सौ पचास ग्राम, एम ओ पी चार सौ ग्राम और मिथाइल पैराथियोन धूल पचास ग्राम। ये तो भला गाढ़ा में माइन मन कितना कितना भरे है। गाढ़ा कोड़ के इकर में पौधा लगाए के इके माइन से भर देली। इतने में काम नहीं चले भाई। पौधा जैसे जैसे बढ़ी इकर में माइंद के और देते जाए है। तो पौधा में माइंद के कतना कतना देख है सके जानू। पौधा के तीन बरिस तक दस किलोग्राम गोबर माइंद, एक दशमलव पाँच से दो दशमलव शून्य किलोग्राम करंज खरी, सत्तर ग्राम नेत्रजन, पच्चीस ग्राम स्फुर और नब्बे ग्राम पोटास देख चाहिए। इकर मात्रा असे अस बढ़ाते रहे चाहिए साले साल। बाढ़ल पौधा मन के 20 से 25 किलोग्राम गोबर माइन चाहिए, तीन किलोग्राम करंज खरी और 460 ग्राम नेत्रजन, 130 से 160 ग्राम स्फुर और 240 ग्राम पोटास देते रहे चाहिए। यदि इतना करब रोरे तो रोरे के उपज भेटाई 80 से 200 किलोग्राम प्रति गछ। माने कि हर एक गछ से जितना गछ रोरे लगाए ही तो सब गछ से रोरे के भेटाई 80 से 200 किलोग्राम।
इकर से शुद्ध लाभ रोरे के मिली तीस से पैंतीस हजार रुपये प्रति हेक्टर प्रति बरिस। तो देखो भाई, यदि बेर कर खेती रोरे करत ही तो इकर से इतना लाभ रोरे के मिली। तो काले इसन नहीं करल जाए, बेर कर खेती करूँ, बेर कर उपजा करूँ और उके बाजार में बेच के लाभ कमाओ।